तो दोस्तों देखिए, maiya samman yojana को लेकर तेरह दिसंबर को एक न्यूज़ आया है और इसमें बोला जा रहा है कि मैया सम्मान के जितने भी लोग जो उम्मीदवार नहीं थे और वो भी पैसा ले रहे हैं तो उनसे राशि वसूली जाएगी। ठीक है, मैया की अयोग्य लाभुक की होगी चिन्हित, उनको चिन्ह किया जाएगा कि कौन वैसे व्यक्ति हैं जिनको पैसा नहीं मिलना चाहिए था फिर भी वे लाभ ले रहे हैं इस योजना का, और राशि उनसे वसूली जाएगी, ऐसा बोला गया है। ठीक है, चलिए देखते हैं पूरा न्यूज़ क्या है। मतलब अगर आप इसके लिए हकदार नहीं है और अगर आप मैया सम्मान का पैसा उठा रहे हैं तो आपसे पैसा वसूला जाएगा। ठीक है, देखिए, रांची के उपायुक्त यानी कि रांची के डीसी ने लाभुकों का भौतिक सत्यापन कर 28 दिसंबर तक मांगी रिपोर्ट। दिसंबर के बाद आधार आधारित एकल बैंक खाते से किया जाना है भुगतान। ठीक है, और इधर बाबूलाल बोल रहे हैं कि बाबूलाल बोले कि लाभुकों से पैसे वापसी नहीं होने देंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं पूरा मामला क्या है। तो रांची विशेष संवाददाता maiya samman yojana की अयोग्य लाभुक पर सख्ती की तैयारी शुरू कर दी गई है। रांची के उपायुक्त मंजूनाथ भजमंत्री ने जिले के सभी बीडीओ, सीओ और सीआरपी को निर्देश दिया है कि मुख्यमंत्री maiya samman yojana में यदि कोई अयोग्य लाभुक है तो उसे चिन्हित करते हुए सूची से उनका नाम हटाया जाए। ठीक है, अगर आप गलत तरीके से पैसा ले रहे हैं maiya samman yojana का, आपको नहीं मिलना चाहिए और ले रहे हैं तो आपका नाम हटाया जाएगा। ठीक है, ऐसे लाभुक को सम्मान राशि के रूप में प्राप्त जितना भी पैसा मिला है वो सब पैसा आपसे वसूल किया जाएगा। ठीक है, फिर बोला गया है कि डीसी ने maiya samman yojana के चयनित लाभुकों का भौतिक सत्यापन का 28 दिसंबर तक रिपोर्ट मांगी है। अब जो 28 दिसंबर आएगा ना आने वाले टाइम में, उस 28 तारीख तक इनको रिपोर्ट मांगा है। उपायुक्त ने यह निर्देश सामाजिक सुरक्षा विभाग के निर्देश के आलोक में दिया है। ग्रामीण क्षेत्रों में प्रखंड विकास पदाधिकारी यानी कि बीडीओ, शहरी क्षेत्रों में सीओ अपने क्षेत्र के अंतर्गत लाभुकों की सूची के प्रति उत्तरदायी होंगे। शहरी क्षेत्रों में एल यू एल एम के सी आर पी के माध्यम से वार्डवार स्वीकृत लाभुकों का भौतिक सत्यापन किया जाना है। डीसी ने सभी बीडीओ, सीओ और सीआरपी को सख्त निर्देश दिया है कि परिस्थिति में अयोग्य को maiya yojana का प्राप्त नहीं मिलना चाहिए। ज्ञात हो कि दिसंबर के बाद maiya yojana के आधार आधारित एकल बैंक खाते के माध्यम से लाभुक को चिन्हित किया जाना है। ठीक है, तो गलत तरीके से मतलब अगर आप maiya samman yojana के हकदार नहीं हैं फिर भी इसका पैसा उठा रहे हैं, अमीर हैं और फिर भी पैसा उठा रहे हैं, तो आपको सब पैसा वापस देना पड़ेगा। ठीक है ना, समझ रहे हैं बात को, <laughs> ऐसा बोला गया है। फिर है कि अयोग्य लाभुकों को चिन्हित कर सूची से हर हाल में नाम हटाएं। दूसरा पॉइंट है अयोग्य लाभुक से सम्मान राशि के रूप में जितना भी प्राप्त है उस सब को वसूल करना है पैसा। फिर है ग्रामीण क्षेत्रों में बीडीओ, शहरों में सीओ के लिए आ, काम पे लग गए हैं, इस काम के लिए 28 तारीख तक रिपोर्ट जमा करना है। फिर है 28 दिसंबर से मैया की राशि 2500 करने से सॉरी करने की पहल हो चुकी है घोषणा। सबको जानते हैं कि एक हज़ार से बढ़ा के 2500 करने की घोषणा हो चुकी है और आना भी शुरू हो गया है। अब देख लेते हैं इधर बाबूलाल मरांडी क्या बोल रहे हैं। तो बाबूलाल मरांडी जो कि पूर्व में झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बोले हैं कि बाबूलाल मरांडी बोले लाभुकों की पैसा जो जितना आप दे दिए हैं दोबारा आपको नहीं मिलेगा वापस। इनका भी कहना ठीक है, जब आप शुरू में नहीं मालूम था कि किसको पैसा देना है और दे दिए हैं तो फिर दोबारा क्यों मांग रहे हो, ठीक है। राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा के दौरान भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी कहा कि सरकार बनते ही योजना काट छांट होने लगी है। एक तरह जहां सरकार maiya yojana की चर्चा कर रही है, वहीं दूसरी ओर रांची के डीसी बीडीओ को पत्र लिख maiya yojana के दावेदार नहीं आने वाले लाभुकों को चिन्हित कर पैसे वसूली की बात कर रहे हैं। सवाल यह है कि क्या है कि सवाल यह है कि बिना जांच के पैसे दिए क्यों? ये भी बात सही है कि बिना जांच के आपने पैसा कैसे दे दिया लोगों को, ठीक है। जिन्हें पैसे की ज़रूरत भी नहीं है उन्हें भी पैसा दिया जा रहा है, ठीक है। अमीर हैं एकदम, फिर भी उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। बाबूलाल ने कहा कि अगर दोषी कार्रवाई नहीं हुई तो एक भी महिला से पैसे वापस नहीं होने देंगे, ठीक है। तो ऐसा बात है कि भाई <laughs> जो जो लिया है अब क्या होगा देखिए, ठीक है। तो जैसा कि इनका क्राइटेरिया था उस क्राइटेरिया को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं और फिर भी पैसा ले रहे हैं तो आप पे भी ये कार्रवाई हो सकती है, कानूनी कार्रवाई, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, जैसे भी होगा हम आपको अपडेट करते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। Thank you. और PDF ये मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।